हमारे YouTube channel Smila Tutorials में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके इसे सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन साथ साथ मिलते रहें। मैं BrijRaj कंप्यूटर फैकल्टी, आज हम सब्जेक्ट Computer Science class 10th में solution of Bimonthly Test July 2021 की रिवीजन करेंगे। तो आओ देखते हैं। इस टेस्ट में जो सबसे पहला क्वेश्चन आया था वो था ਕਿਹੜਾ ਟੂਲ ਬਜਟ, ਵਿੱਤੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਅਤੇ ਵਿਕਰੀ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡ ਨੂੰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨ ਲਈ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? Which tool is used to maintain records of budget, financial statements and sale? Budget, वित्तीय विवरण और बिक्री रिकॉर्ड बनाए रखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शंस हैं Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। कि अगर हम किसी भी तरह की फाइनेंशियल स्टेटमेंट या किसी भी तरह की कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए एम एस एक्सेल या माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का प्रयोग होता है। ਨੰਬਰ 2, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਟਾਈਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਗਲਤ ਅੱਖਰ ਥੱਲੇ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੀ ਲਾਈਨ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? When we type in our document, which color line appear under the spelling misspelled word? जब हम अपना दस्तावेज टाइप करते हैं तो गलत वर्ण के अंतर्गत कौन सी रंग रेखा आती है? तो इसके ऑप्शन हैं लाल, नीली, हरी और काली। तो इसका सही आंसर है रेड। रेड मतलब लाल। कि जब हम एम एस वर्ड में कुछ टाइपिंग करेंगे, अगर हम गलती से कोई शब्द के स्पेलिंग गलत लिख देते हैं तो उसके नीचे रेड कलर की लाइन आ जाएगी। कई बार ग्रीन कलर की लाइन आती है, तो ग्रीन का मतलब होता है कि उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक है। Question number 3, computer software ਨੂੰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸ਼੍ਰੇਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? How many types of computer software? Computer software कितने प्रकार के होते हैं? इसके ऑप्शन है 2, 3, 4 और 1। तो इसका सही आंसर है 2। ये जो सॉफ्टवेयर है ये दो तरह के होते हैं, कौन कौन से? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होते हैं जिनके बिना हमारा कंप्यूटर काम नहीं कर सकता, और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जो किसी खास काम को करने के काम आते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाता है, जैसे विंडो 7, विंडो 8, विंडो 10 या मोबाइल का operating system window Android sorry. Then इसी तरह एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आ जाता है M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, Google Chrome, YouTube वगैरह। तो वो हमारे क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो नंबर 4, ਕਿਸੇ ਵੀ HTML ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਟੈਗ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ? What should be the first tag in any HTML document? किसी भी HTML दस्तावेज में पहला टैग क्या होना चाहिए? तो इसके ऑप्शन है HTML, head, body और टाइटल। तो इसका सही आंसर है HTML। कि जब भी हमने कोई HTML document बनाना है तो उसके शुरू में जो टैग आएगा that is HTML tag. और HTML tag जो जितने भी टैग HTML में यूज होते हैं वो एंगुलर ब्रैकेट के साथ शुरू होते हैं।
और नंबर फाइव HTML ਵਿੱਚ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤੇ ਪੇਜ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ? The page which is design in HTML is called HTML design किया गया पेज क्या कहलाता है? इसके ऑप्शन है yellow page, web page, server page और फ्रंट पेज। तो इसका सही आंसर है वेब पेज। कि जब आप HTML में कोई भी डॉक्यूमेंट बनाएँगे उसको बोलेंगे वेब पेज। वेब पेज का मतलब है कि इंटरनेट पे हमें जो भी दिखाई देता है, चाहे गूगल में है, फेसबुक में है, जीमेल में है, यूट्यूब में, सारे के सारे क्या है? Web page. Number six, HTML ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਨ ਲਈ ਡੈਸ਼ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਵਰਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। HTML document is saved using dash extension. Extension का उपयोग HTML documents को सेव करने के लिए किया जाता है। इसके ऑप्शन है dot H T M L, dot T X T, dot X M L या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर है डॉट एच टी एम एल। आपको पता है कि HTML का जो प्रोग्राम है, मैंने बताया हुआ है, वो नोटपैड में बनता है। नोटपैड में by default file text file save होती है। जब हम एक HTML का फाइल सेव करेंगे तो फाइल का नेम लिखने के बाद उसके बाद हम लगा देंगे डॉट एच टी एम एल, जिससे वो एक वेब पेज बन जाएगा। Question number seven, line break ਪਾਉਣ ਲਈ ਸਹੀ HTML tag ਕੀ ਹੈ? What is the correct tag to insert line break in HTML document? HTML दस्तावेज में लाइन ब्रेक डालने के लिए सही टैग क्या है? इसकी ऑप्शन है B R, L B, break और एच आर। तो इसका सही आंसर है बी आर. कि अगर आप HTML document में कोई स्पेस डालना चाहते हैं, कोई एंटर डालना चाहते हैं, तो आप एंटर की प्रेस करोगे तो वो नेक्स्ट लाइन में नहीं जाएगा। उसके लिए बी आर टैग यूज है। बी आर का मतलब होता है लाइन ब्रेक, और ये एक एम्प्टी टैग है। एम्प्टी टैग मतलब कि दो तरह के टैग होते हैं, एम्प्टी टैग और पेयर टैग। पेयर टैग जिसमें स्टार्टिंग और क्लोजिंग टैग भी आता है, बट बी आर टैग है ये शुरू होता है लेकिन खत्म नहीं होता। नंबर आठ, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एक ਅਜਿਹਾ सॉफ्टवेयर है जो यूजर ਲਈ ਖਾਸ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। Application software is a software which performs special task for user. Application software एक सॉफ्टवेयर है जो उपयोगकर्ता के लिए विशेष कार्य करता है। इसके ऑप्शन है ट्रू और फॉल्स। तो इसका सही आंसर है ट्रू। तो हम कह सकते हैं कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हमारे किसी खास काम को करने के काम आता है, जैसे एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट बनाने के लिए, एम एस एक्सेल कैलकुलेशंस के लिए, एम एस एक्सेस डाटाबेस बनाने के लिए। क्वेश्चन नंबर नाइन, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਿੰਟ ਟੈਬ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਪ੍ਰਿੰਟ ਪ੍ਰੀਵਿਊ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। When we click on print tab, print preview is display automatically. जब हम प्रिंट टैब पर क्लिक करते हैं तो प्रिंट प्रीव्यू स्वचालित रूप से प्रदर्शित होता है। तो इसके ऑप्शन है सही और गलत।
तो इसका आंसर है ट्रू। जब हम प्रिंट टैब पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो प्रिंट प्रीव्यू है कुछ इस तरह से नजर आता है, जो आपको राइट साइड पे दिखाई दे रही है विंडो। तो ये हमारी क्या है, प्रिंट प्रीव्यू। तो ये हमें बताता है कि जब हमारा डॉक्यूमेंट प्रिंट होगा तो कुछ इस तरह से नजर आएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, बीएमपी का पूरा नाम की है? What is the full form of BMP? BMP का फुल फॉर्म क्या है? इसके ऑप्शंस हैं portable document format, database, bitmap image या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर है नन ऑफ दिस. तो जबकि बीएमपी की फुल फॉर्म होती है बिटमैप पिक्चर। जब हम पेंट में काम करते हैं तो पेंट में किसी फाइल को सेव करते हैं तो आपने कभी ध्यान दिया होगा तो वो उसके लास्ट में क्या लगा जाता है, डॉट बीएमपी। तो बीएमपी का मतलब होता है बिटमैप पिक्चर। तो इसमें बी बिटमैप पिक्चर का ऑप्शन नहीं है, इसलिए क्या आएगा, none of these. Question number eleven, database software की है? What is database software? Database software क्या है? इसके ऑप्शन है स्प्रेडशीट टूल और प्रोडक्टिविटी टूल। तो इसका सही आंसर है प्रोडक्टिविटी टूल। मीन्स कि डाटाबेस सॉफ्टवेयर किस काम आता है? ये डाटाबेस बनाने के काम आता है। इसकी एग्जांपल क्या है? एम एस एक्सेस, ओरेकल या एसक्यूएल सर्वर। तो नंबर ट्वेल्व, मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर सुमेल है डैश था। Multimedia software is a combination of dash. Multimedia software का एक संयोजन है डैश। तो इसके ऑप्शन है ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट एनिमेशन या ऑल ऑफ दीज. तो मल्टीमीडिया दो शब्दों से बना, मल्टी और मीडिया। मल्टी का मतलब होता है एक से ज्यादा और मीडिया का मतलब होता है माध्यम। जिसमें एक से ज्यादा माध्यम यूज हो, जैसे ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट और एनिमेशन, उसको बोलते हैं मल्टीमीडिया। तो इसका आंसर है ऑल ऑफ दीज. तो मल्टीमीडिया में audio, video, animation, text, graphics हर चीज शामिल होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पीडीएफ का पूरा नाम, कि पीडीएफ का पूरा नाम ਕੀ होता है? तो इसकी ऑप्शन है पिक्चर डॉक्यूमेंट फॉर्मेट या पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। तो इसका सही आंसर है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। आपने देखा होगा कि आपको टीचर्स ग्रुप में कुछ फाइल्स भेजते हैं, पीडीएफ फाइल्स भेजते हैं। उस फाइल की खासियत क्या होती है, आप उसका कंटेंट देख सकते हो बट उसके अंदर कोई चेंज नहीं कर सकते। तो इसके लिए कंप्यूटर में एडोब रीडर सॉफ्टवेयर या आप मोबाइल में भी पीडीएफ रीडर सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हो। Question number fourteen, align tag web ਪੇਜਾਂ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਕੰਟੈਂਟ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਅਟੈਚ ਇਮੇਜ ਦੀ ਅਲਾਈਨਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। Alignment tag does not make alignment of attached image, instead it does alignment of other contents. संरेखण टैग संलग्न छवि का संरेखण नहीं बनाता, बल्कि ये अन्य सामग्री का संरेखण करता है। तो इसका आंसर होगा सही या गलत। तो ये बिल्कुल गलत है। तो इसका मतलब है कि अगर आपने वेब पेज पे कुछ लिखा है या कोई फोटो लगाई है तो उसको आप अलाइन कर सकते हो। अलाइन का मतलब कि लेफ्ट करना है, सेंटर करना है या राइट करना है। लेकिन अगर उसमें अटैचमेंट का ऑप्शन आ रहा है तो अटैच इमेज को आप अलाइन नहीं कर सकते, इसलिए ये गलत है।
नंबर 15, टी आर टैग का पूरा नाम की है? मीन कि टी आर टैग की फुल फॉर्म। तो इसके ऑप्शन है table row, table data, table heading या इनमें से कोई भी नहीं। तो टी आर का पूरा नाम है टेबल रो। जब हम एच टी एम एल में टेबल बनाते हैं तो उसमें रो बनाने के लिए हम टी आर टैग यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਜਾਂ ਕੁਝ ਹਿੱਸੇ ਲਈ ਕਿਹੜੀਆਂ ਦੋ ਓਰੀਐਂਟੇਸ਼ਨ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? Which orientation we can choose for the whole or some part of document? हम संपूर्ण या दस्तावेज के कुछ भाग के लिए कौन सा अभिन्यास चुन सकते हैं? इसके ऑप्शन है portrait, landscape, both A and B या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर है बोथ ए एंड बी, कि हम अपने डॉक्यूमेंट को पोर्ट्रेट या लैंडस्केप में सेट कर सकते हैं। तो पोर्ट्रेट का मतलब होता है कि जब हम पेज को वर्टिकल सेट करते हैं, लैंडस्केप का मतलब जब हम पेज को हॉरिजॉन्टल सेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, एम एस ऑफिस 2010 विच वर्ड दी एक्सटेंशन की है? What is the extension of Word document in MS Office 2010? MS Office 2010 में वर्ड डॉक्यूमेंट का एक्सटेंशन क्या है? तो इसके ऑप्शन है dot D O C X, dot X L S X, dot H T M L या डॉट पी पी टी एक्स। तो इसका सही आंसर है डॉट डी ओ सी एक्स। ये जब हम एम एस वर्ड में फाइल को सेव करते हैं तो उसके लास्ट में क्या जुड़ जाता है? डॉट डी ओ सी एक्स। तो डी ओ सी एक्स का मतलब है कि एम एस वर्ड में जो फाइल बन रही है वो क्या होगी? एक डॉक्यूमेंट। नंबर 18, स्प्रेडशीट टूल का मुख्य उद्देश्य डॉक्यूमेंट बनाना है। Main purpose of spreadsheet tool is to prepare a document. Spreadsheet tool का मुख्य उद्देश्य दस्तावेज तैयार करना है। इसका आंसर सही या गलत होगा तो ये बिल्कुल गलत है। ये गलत क्यों है? क्योंकि जो डॉक्यूमेंट बनता है वो एम एस वर्ड में बनता है, ना कि स्प्रेडशीट टूल में या एक्सेल में। तो एक्सेल में क्या बनती है? स्प्रेडशीट या वर्कशीट। क्वेश्चन नंबर 19, ਕਿਹੜੇ ਟੈਬ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਪੇਜ ਸੈਟਅਪ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਮਿਲਦਾ ਹੈ? In which tab we get page setup option? किस टैब में हमें पेज सेटअप का विकल्प मिलता है? इसके ऑप्शन है फाइल, एडिट, फॉर्मेट या लेआउट। तो इसका सही आंसर है लेआउट। कि अगर आप किसी भी तरह की पेज सेटिंग करना चाहते हो एम एस वर्ड में या एक्सेल में, तो उसके लिए हम लेआउट टैब यूज करते हैं। तो लेआउट टैब की मदद से हम पेज के मार्जिन सेट कर सकते हैं, उसकी ओरिएंटेशन वगैरह चेंज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 20, पावर पॉइंट द्वारा समर्थित इमेज फाइल ਦੇ एक्सटेंशन ਵਿੱਚ शामिल ਹਨ। Extensions of image files that are supported by PowerPoint are, PowerPoint द्वारा समर्थित छवि फाइलों के एक्सटेंशन है dot T I double F, dot B M P, dot J P G, dot G I F या Dot X L S X, dot D S C X, dot P P T X या डॉट एच टी एम एल। तो इसका सही आंसर है dot T I double F, dot B M P, dot J P G और dot GIF. Dot T I F एक इमेज फाइल होती है, इसका मतलब होता है tag image file format. B M P का मतलब बिटमैप पिक्चर जो पेंट में बनती है। Dot J P G joint photograph expert कह सकते हैं जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, इसमें ई भी लग जाता है कई बार, तो जे पी ई जी भी हो सकता है। और जी आई एफ होता है ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट। जब हम मोबाइल पे कोई फोटो क्लिक करते हैं वो जे पी जी फाइल होती है। इसी तरह कुछ हमें व्हाट्सएप पे एनिमेटेड फाइल्स आती हैं, वो जिप फाइल्स होती हैं। क्वेश्चन नंबर 21, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੰਨੇ ਦੇ ਡੈਸ਼ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਵਰਡ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਇੱਕ ਪੇਜ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾਖਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। MS Word automatically enter page break when we reach at dash of the page. जब हम पेज के डैश पर पहुंचते हैं तो एम एस वर्ड स्वतः ही पेज ब्रेक में प्रवेश कर जाता है। तो इसकी ऑप्शन है स्टार्टिंग, आखिर, पेज ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है एंड, कि जब हम किसी पेज के लास्ट में पहुंचते हैं, एंड में पहुंचते हैं, तो एम एस वर्ड ऑटोमेटिकली वहां पे एक पेज ब्रेक एंटर कर देता है। क्वेश्चन नंबर 22, डैश पेज ਦੇ ਕਿਨਾਰਿਆਂ ਦੀ ਖਾਲੀ ਥਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। Dash is the blank space at the corner of page. Dash पृष्ठ के कोने पर रिक्त स्थान है। इसके ऑप्शन है ग्राफिक, डिजाइन, मार्जिन या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर है मार्जिन। मार्जिन चार तरह के होते हैं, टॉप, बॉटम, लेफ्ट और राइट। जब हम किसी डॉक्यूमेंट को बनाते हैं, अगर हम ऊपर से खाली स्पेस छोड़ते हैं वो टॉप मार्जिन होता है, नीचे से छोड़ते हैं तो बॉटम मार्जिन होता है, लेफ्ट साइड से छोड़ते हैं तो लेफ्ट मार्जिन, राइट साइड छोड़ते हैं तो right margin. Question number 23, cell padding cell ਸੰਖੇਪਾ ਅਤੇ ਸੈੱਲ ਦੀ ਸਰਹੱਦ ਵਿਚਕਾਰ ਪਿਕਸਲ ਸਪੇਸ ਹੈ। Cell padding is the space in pixels between the cell content and cell border. Cell padding cell सामग्री और सेल बॉर्डर के बीच पिक्सल में जगह है। इसका आंसर सही या गलत है, तो इसका आंसर है ट्रू। तो सेल पैडिंग के बारे में बताना चाहूंगा कि जब भी हम किसी सेल में लिखते हैं तो सेल में जैसे मैंने टेक्स्ट लिखा है, अब इस टेक्स्ट में जो आपको साइडों पे स्पेस नजर आ रही है, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट, इसको बोलते हैं सेल पैडिंग। इसे सेल स्पेसिंग होती है। सेल्स में जो गैप आ रहा है उसको क्या बोलते हैं, cell spacing. Question number 24, HTML एक स्ट्रक्चर्ड भाषा है। HTML is structured language. HTML एक संरचित भाषा है। इसका आंसर सही या गलत है, तो ये बिल्कुल ट्रू है कि HTML स्ट्रक्चर्ड भाषा है। इसका एक सिंटैक्स है जिसको फॉलो करके हम अपना HTML का प्रोग्राम बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਨਿਯਮ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਰਥ ਦੇ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। Commonly there are titles and their meanings with definition in the definition list. आमतौर पर परिभाषा सूची में परिभाषा के साथ शीर्षक उनके अर्थ होते हैं। इसका आंसर सही या गलत है, तो ये बिल्कुल ट्रू है। जब हम डेफिनेशन लिस्ट यूज करते हैं, परिभाषा सूची यूज करते हैं, तो उसमें ऊपर क्या आ जाता है, शीर्षक आ जाता है, नीचे उसका हम अर्थ लिख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगली बार फिर किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या अपने कंप्यूटर टीचर की मदद ले सकते हैं। धन्यवाद।